मध्य रेल द्वारा nagpur इटारसी मार्ग पर काटोल के समीप कलंबा स्टेशन के पास ब्रिज पर बेड ब्लॉक प्रतिस्थापन कार्य का सफलतापूर्वक किया गया है, जिसके संदर्भ में अधिक जानकारी साझा की है सीनियर डिविजनल इंजीनियर प्रथम अग्रवाल ने। भारतीय रेल का nagpur मंडल के कलंबा स्टेशन पर स्थित पुल पर बेड ब्लॉक रिप्लेसमेंट के सफल समापन की घोषणा की गई। ब्रिज गर्डर बेस की संरचनात्मक अखंडता को बढ़ाने के उद्देश्य से यह अनोखा और आवश्यक मरम्मत कार्य रेल परिचालन की सुरक्षा और दक्षता सुनिश्चित करने के लिए परिश्रम पूर्वक किया गया था। ब्रिज नंबर नौ सौ इकसठ बाय एक जो nagpur मंडल के nagpur आंवला सेक्शन के अंतर्गत तीन खेड़ा और कलंबा सेक्शन के बीच स्थित है, पिछले साल नियमित निरीक्षण के दौरान पुल का हिस्सा क्षतिग्रस्त पाया गया। एहतियाती उपाय के रूप में गति प्रतिबंध लगाए गए थे। आवश्यक मरम्मत पूरी होने तक ट्रेनों को 130 किलोमीटर प्रति घंटे के बजाय 90 किलोमीटर प्रति घंटे की अधिकतम गति तक सीमित कर दिया गया था। स्थिति की गंभीरता को पहचानते हुए मुख्यालय और मंडल टीमों ने बारीकी से सहयोग किया, साइट का कई बार दौरा किया और मुख्यालय द्वारा स्वीकृत विशेष कार्य ड्राइंग प्राप्त किए। सीमित कार्य क्षेत्र उपलब्ध होने के कारण मरम्मत कार्य में काफी चुनौतियां आई, जिससे यह जटिल कार्य बन गया, जिसके लिए सावधानीपूर्वक योजना और कार्यान्वयन की आवश्यकता थी। पुल मरम्मत कार्य के लिए निविदा 9 जनवरी 2024 को एक वर्ष की निर्धारित समाप्ति अवधि के साथ प्रदान की गई थी। हालाँकि यात्री सुरक्षा के प्रति उल्लेखनीय दक्षता और समर्पण का प्रदर्शन करते हुए रेल अधिकारियों ने केवल 2 महीने के भीतर पुल का काम सफलतापूर्वक पूरा कर लिया। बेड ब्लॉक रिप्लेसमेंट कार्य का शीघ्र पूरा होना रेल कार्यबल के समर्पण और विशेषज्ञता का प्रमाण है, जिन्होंने चुनौतियों पर काबू पाने और समय से पहले परिणाम देने के लिए अथक प्रयास किया है। सुरक्षा और दक्षता को प्राथमिकता देकर भारतीय रेल देश भर में यात्रियों को विश्वसनीय और सुरक्षित परिवहन सेवाएं प्रदान करने की अपनी प्रतिबद्धता को कायम रखे हुए है। उक्त जानकारी प्रथम अग्रवाल द्वारा साझा की गई है।
nagpur इटारसी मार्ग पर जो है काम किया गया है ब्रिज का, आ, क्या, आ, कार्य यहाँ पे चल रहा है और कितने दिनों में ये कार्य पूरा हुआ है, क्या बताओ?
हाँ जी, ये कार्य एक्चुअली में दो साल की प्लानिंग से लिया गया था। इसमें ये इंस्पेक्शन, रेगुलर इंस्पेक्शन के दौरान ये पता चला है कि इसमें जो, अ, ब्रिज का जो लोड जब नीचे जाता है तो उसका जो बेड ब्लॉक होता है वो टूट गया था। तो उस टूटने को जब पकड़ा गया तो उसके बाद हेडक्वार्टर को इंफॉर्मेशन सूचना दी गई और उस सूचना देने के बाद एक स्कीम बनाई गई। स्कीम में ये डिसाइड करा गया कि इसका लोड उठाया जाएगा, मतलब जो हमारा लोड गर्डर से, मतलब जो ब्रिज से नीचे जाता है उस ब्रिज को थोड़ा सा ऊपर करा जाएगा, जो एरिया जहाँ पे टूटाव है उसको तोड़ के पूरा एक नया बेड ब्लॉक डाला जाएगा और फिर ट्रैक को लोअर करके उसको ट्रेन चला दी जाएगी। इस कार्य की एक और खूबी ये है कि ये कार्य में, अ, यातायात की सेवाएँ नहीं रोकी गई थी, सिर्फ एक मंद गति का एक कॉशन ऑर्डर लगाया गया था जिसके चलते ये काम करा गया है। ये काफ़ी बिजी रूट है और इधर मतलब ट्रैफिक का मूवमेंट बहुत ज़्यादा है, इस वजह से ये कार्य इसलिए चैलेंजिंग था कि ट्रेन ऑपरेशंस कंटिन्यूसली चलते गए हैं। और क्योंकि ये इंपॉर्टेंट लाइन है तो इधर हमने राउंड द क्लॉक प्रोटेक्शन के लिए आदमी रखे हुए थे और मतलब जब भी कोई सूचना मिलती थी कि कुछ अनयूजुअल यहाँ पे होगा तो हम लोग प्रिपेयर्ड रहते थे कि कभी भी कुछ हो तो हम लोग यहाँ पे हैंडल कर पाएँ सिचुएशन को।
जिस तरह से हम बोल रहे हैं कि ये nagpur इटारसी मार्ग है, एग्जैक्ट कौन सा लोकेशन है और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि आजू बाजू में जो है जगह भी कम है, तो कौन सी दिक्कतों का सामना भी आपको करना पड़ा, क्योंकि आपने बहुत ही कम समय में इसे पूरा किया है।
जी, पहला तो ये चैलेंज है कि ये अपने आप में एक चैलेंजिंग सिचुएशन थी, क्योंकि इस टाइप की कोई क्रैक की रिपोर्टिंग कहीं से आई नहीं थी। तो जब हमने भी देखा तो इसमें हमें भी लगा कि ये बड़ा एक यूनिक प्रॉब्लम आया है। तो इस यूनिक प्रॉब्लम को काफ़ी हमने चर्चा करी थी हेडक्वार्टर में अपने साहब लोगों के साथ, और उन्होंने फिर हमारे साथ मिल के एक ऐसा वर्केबल स्कीम लगाया जो लोएस्ट कॉस्ट में भी हो और जो हमारे सक्षम में भी रहे। तो वो कार्य मतलब इस प्लानिंग को करने में काफ़ी इन्वॉल्वमेंट रहा, इस वजह से आज ये काम जल्दी हो पाया है। अ, इसका इनिशियल टाइम फ्रेम जैसे मैंने बताया था दो साल का है, पर हमने इस कार्य को चार महीने में प्लान करा और दो महीने में एग्जीक्यूट करा। तो ये टोटल टाइमलाइन जो दो साल का था वो आज छः महीने में होके ख़त्म हो गया है।
एग्जैक्ट लोकेशन हम क्या बोल सकते हैं इस लोकेशन को, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि पूरा यहाँ पे जो है किसी तरह का मतलब आने जाने की भी सुविधा यहाँ नहीं है और किस तरह से मैन पावर लगा के ये काम किया गया है, दिन रात ये काम चल रहा था क्योंकि कम समय में ये हुआ है।
जी, पहली बात तो क्योंकि ये काम बड़ा यूनिक है, इसलिए हमें यहाँ पर लोगों में अपने जो हमारी जो एजेंसीज हैं जिसको काम करने के, उनको पहले यहाँ पे लाया गया था काम से पहले। जब ये कॉन्ट्रैक्ट निकाला गया था तो पहले उनको समझाया गया कि ये काम करेंगे कैसे और उसमें किस किस equipments and skilled man power की ज़रूरत है। उसके बाद जब ये ब्रीफिंग हो गई थी उसके बाद ही लोगों ने इस काम में इन्वॉल्व हुए हैं। और इसमें सबसे अच्छी बात ये रही है कि हमारा जो एक भी प्रकार का अनयूजुअल नहीं हुआ है, मतलब हमने इसमें कार्य का जो पहला भी डेडलाइन हमने रखा था, पहला डेडलाइन था मानसून से पहले का, उसके बाद हमने सोचा था कि इसको फाइनेंशियल ईयर से पहले ख़त्म करें और आज हम फाइनेंशियल ईयर के काफ़ी पहले इसको ख़त्म कर चुके हैं। इसमें काफ़ी लोगों का इन्वॉल्वमेंट रहा है और इसमें हेडक्वार्टर, हमारे जो ब्रिज के, हमारे जो ओपन लाइन के इंजीनियरिंग के लोगों का काफ़ी इन्वॉल्वमेंट रहा है, राउंड द क्लॉक स्टाफ रहा है और राउंड द क्लॉक वर्किंग रही है इसमें।
अंग्रेज़ों के समय का ये पुलिया है और इसे आपने मतलब यूनिक तरीके से बनाया है, क्या यूनिकनेस की टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ की गई है, क्या बताओ?
टेक्नोलॉजी कुछ नई नहीं है, बस इसमें ये एक सबसे बड़ा कंस्ट्रेंट था कि वर्किंग स्पेस बड़ी कम है। आप ब्रिज का अगर आप एरिया देख सकते हैं तो एरिया इतना कम है कि यहाँ पर कार्य करना ही कठिन है। तो वर्किंग जो हमारी मेथोडोलॉजी थी वो ओरिएंटेड थी कि छोटा-छोटा काम धीरे-धीरे सेफ्टी के साथ हो, कोई हड़बड़ी और किसी प्रकार की कोई रफ्तार पकड़ के कोई अनसेफ सिचुएशन नहीं करनी है। इसी प्रिंसिपल पे मेथोडोलॉजी भी बनाई गई और इसी प्रिंसिपल पे काम भी हुआ है।
तो हम देख पा रहे हैं कि ये जो ब्रिज है इसका काम जो है लगभग जो है दो महीने में पूरा हुआ है।
वर्क ऑर्डर निकलने से आ, काम पूरा होने तक छः महीने का समय लगा है, जो कि दो साल का समय दिया गया था, दो साल की अवधि दी गई थी, लेकिन बहुत ही कम समय में यूनिक कुछ टिप्स का उपयोग कर ये जो ब्रिज का काम है पूरा किया गया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.